स्मार्ट सिटी ajmer को एक नई खुशखबरी मिली है। वो खुशखबरी क्या है, ये आपको खुशखबरी स्टेट हज कमेटी के अध्यक्ष अमीन पठान खुद आपको अपने मुंह से बताएंगे कि वो खुशखबरी क्या है। अमीन जी, बहुत बहुत शुक्रिया। पहले तो MTTV INDIA को आपने टाइम दिया, उसके बाद सबसे पहले हमें जानना चाहते हैं कि ऐसी क्या खुशखबरी है जिससे ajmer वासी बहुत खुश हो जाएं।
देखिए, 12 तारीख को हमारी जो दरगाह कमेटी है अभी नई फॉर्म हुई है, भारत सरकार ने हमारी कमेटी को फॉर्म किया है। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि कमेटियाँ और सरकारें आती थी और जाती थी, लेकिन गरीब नवाज का जिस तरीके से जो काम होना चाहिए था उतना काम उन्होंने कोशिश की, बेहतर काम किया। लेकिन हम ऐसा काम करना चाहेंगे कि कंक्रीट काम करना चाहेंगे कि पूरे ajmer के लिए नहीं, पूरे जो rajasthan के लिए एक खुशी का और गौरव की बात रहेगी। हम यहाँ पे एक गरीब नवाज के नाम से एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल बनाने जा रहे हैं, एक गरीब नवाज के नाम से हम एक बड़ी यूनिवर्सिटी बनाने जा रहे हैं। और ये, ये मानिए कि ये दोनों चीज़ इम्प्लीमेंट हो जाएगी। हम 2018 में हॉस्पिटल का काम शुरू कर देंगे, 2019 में यूनिवर्सिटी का भी काम शुरू कर देंगे। तो ये हमारी प्लानिंग है और इंशाअल्लाह ताला गरीब नवाज़ की दुआओं से ये काम शुरू हो जाएगा। ajmer के लोगों के लिए, rajasthan के लोगों के लिए और देश के लोगों के लिए बहुत खुशी की बात है। और हम एक और काम जो बड़ा, जो हमारे देश के जो आ, हमारे प्रधानमंत्री जी जो उन्होंने स्वच्छ भारत अभियान जो उन्होंने अपना जो किया हुआ है, तो ajmer की जो ये दरगाह है इसके जो पूरे प्रेमाइसेस में उसके आसपास के एरिया के अंदर जो आप देखते हैं कि बहुत, क्योंकि बड़ी तादाद में लोग वहाँ पे रहते हैं तो कहीं ना कहीं गंदगी रहती है, उसको किस तरीके से किस एजेंसी से बात की जाए, तो हमने कई एजेंसियों से हम लोग बात कर रहे हैं, वो अपने अपने प्रपोजल देगी कि किस तरीके से वहाँ पे पूरा क्लीनिंग रहे, सफाई रहे, उस पर भी हम काम कर रहे हैं। तो वो भी एक ajmer के लिए एक खुशी की बात होगी और इससे हम जो देश के प्रधानमंत्री जी का जो सपना था और उसको इम्प्लीमेंट हमारे जो जो देश के जो अल्पसंख्यक मामलात मंत्री है जो मुख्तार अब्बास नकवी साहब, वो बहुत फिक्रमंद है और वो चाहते हैं कि सब काम हो और हम पूरी कोशिश करेंगे कि उनके जो उन्होंने जो सपना देखा है यहाँ पे सफाई हो, अस्पताल हो, यूनिवर्सिटी हो, उसको पूरा करेंगे।
ये अस्पताल कितने बेड का होगा? अस्पताल और यूनिवर्सिटी की जो जगह होंगी वो शहर के बीचों बीच होंगी या शहर से बाहर की तरफ होंगी?
देखिए, अस्पताल तो हम बड़ा ही बनाएंगे, हम अस्पताल 100 बेड से ऊपर का ही बनाने जाएंगे, छोटा अस्पताल नहीं बनाएंगे। और वो बाद में धीरे धीरे वो बढ़ता रहेगा, उसका प्रारूप बढ़ता रहेगा, लेकिन स्टार्टिंग में भी हम कम से कम 100 बेड से उसको स्टार्ट करेंगे। और यूनिवर्सिटी तो अपने आप में बड़ी होती है, यूनिवर्सिटी के लिए जगह हम देखेंगे कि सिटी में तो बहुत मुश्किल है, सिटी के बाहर ही बनेगी, लेकिन हॉस्पिटल के लिए कोशिश करेंगे कि वो सिटी के अंदर ही हो।
एक मामला और जानना चाहते हैं कि दरगाह की सुरक्षा के लिए सीआईएसएफ की सिक्योरिटी दरगाह को सीआईएसएफ को देने की बात हुई थी, लेकिन आज तक सीआईएसएफ यहाँ नहीं आ पाई। इसको लेकर कई बार विवाद भी हुए। अब जब आप पूरा मामला देख रहे हैं तो उम्मीद करें कि सीआईएसएफ की टुकड़ी या कोई और टुकड़ी यहाँ पर अब सुरक्षा के लिए आएगी।
बिल्कुल हम बात करेंगे। हम जो जो चाहे हमारे rajasthan के जो गृह मंत्री है उनसे बात करके जो देश की जो एजेंसियां हैं जो सुरक्षा के लिए काम करती है, चाहे C I S F, C R P F हो या सी I S F हो या और भी है, जैसे rajasthan के अंदर हमारी जो आर ए सी काम करती है, तो हम देखते हैं कि क्या बेहतर हो सकता है, उसके लिए भी हम मीटिंग में डिस्कशन करेंगे और वो जो प्रपोजल बनेगा वो सरकार को देंगे।
पठान साहब, एक विवाद आपको पता होगा जो ajmer से बहुत जुड़ा हुआ है, तेलंगाना हाउस का विवाद। ज़मीन का जब मामला आ रहा है, आप अस्पताल भी खोलेंगे, विश्वविद्यालय भी खोलेंगे, लेकिन रिहायशी इलाकों में लेकर तेलंगाना हाउस का एक विवाद बना हुआ है। तेलंगाना हाउस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
देखिए, अगर कोई बाहर के जो हाउसेस बनते हैं तो उसका बेनिफिट ajmer को ही मिल रहा था, लेकिन अब वहाँ के लोगों की क्या सोच रही है, वो सिटी के अंदर है तो लोगों को ये लगा हुआ कि कोई किस तरह के लोग यहाँ पे आएंगे, लेकिन हाउसेस और इस तरह के जो कम्युनिटी सेंटर है, स्टेट्स जो गवर्नमेंट अगर बनाती है तो ये ajmer के लिए बहुत खुशी की बात है। लेकिन जगहों को, जगह को लेके ठीक है, लोगों की अपनी सोच हो सकती है, अपना, अपना जो उनका वर्जन हो सकता है, तो सिटी की वजह से लोगों को अगर तकलीफ़ है तो हम बात करेंगे कि जगह को थोड़ा बाहर शिफ्ट कर लिया जाए, लेकिन ये हाउसेसों को बनने देना चाहिए, सिटी में नहीं बने, सिटी के बाहर बने, ताकि जो लोग वहाँ से आते हैं उनको भी तकलीफ़ नहीं हो। और जब एक बिल्डिंग बनती है तो लोगों को रोज़गार के साधन भी उपलब्ध होते हैं। जब लोग अभी आके एक दिन में वापस चले जाते हैं, जब, जब जायरीन यहाँ पे आएगा, उनका अपना, उनकी अपनी बिल्डिंग होगी तो एक सप्ताह वो रुकेगा, अगर वो रुकेगा तो लोगों को यहाँ पे रोज़गार के साधन मिलते हैं, टेम्पो वाले को, ऑटो वाले को, किराने वाले को, हर चीज़ की एक संभावनाएं पैदा होती है। तो वो बनना चाहिए। बस जो जगह का मामला है तो सिटी में हो या सिटी के बाहर हो, तो सिटी के बाहर होता है तो ठीक है, क्योंकि बाहर के लोग आते हैं, उनकी पूरी तरीके से उनकी सुरक्षा और वहाँ पे कोई इस तरह के लोग नहीं आ जाए, वो सब बातों का ख्याल रखा जाएगा, उसके लिए भी हम बात करेंगे।
पठान साहब, एक बात आपने कही, अब ajmer में आप 10 से 15 दिन का समय व्यतीत करेंगे और, और उसके साथ साथ आपने दरगाह में शिकायतों को लेकर भी आपने कुछ कहा कि आप कुछ पेटियां रखी हैं, उसके बारे में जानकारी।
जी बिल्कुल, हम एक शिकायत पेटी हम जल्दी उसको लगा देंगे यहाँ पर, और जो भी शिकायत होगी हम उसके ऊपर एक्शन भी लेंगे।
एक आखिरी सवाल, जो शिकायती पत्र पेटियां यहाँ रखी गई थी पहले, उनको भी जला दिया गया था, ठीक है, इस तरीके की हरकत दोबारा भी हो सकती है?
नहीं नहीं, शिकायत पेटी तो कभी नहीं जलाई।
जैसे नोट की पेट, नोटों की जो जला दी गई, ऐसी शिकायतें कई बार जायरीन नहीं डाल पाते, इसके लिए कुछ
नहीं नहीं, जायरीन जब लोगों को अवेयर करेंगे, प्रेस के मार्फत बोलेंगे कि अगर आपको कोई तकलीफ़ है तो आप हमें बताएं, उस सब चीज़ों को हम आसान करने की कोशिश करेंगे। हमारे पास पुराने लोग भी है, वही साहब रहे, पूरे दरगाह कमेटी के मेंबर रहे, काफ़ी यहाँ के मोतबिर रहे, बहुत ज़िम्मेदार है, दरगाह कमेटी के भी जो अंजुमन है उनको साथ लेके, सबको साथ लेके, ताकि जो लोग यहाँ पे गरीब नवाज के जो अकीदतमंद यहाँ पे आएंगे और उन्हीं का मैसेज लेके खुशी के साथ वो वापस जाए, उसकी हम कोशिश।
यूनिवर्सिटी अस्पताल का काम आचार संहिता से पहले हो जाएगा शुरू?
नहीं, अस्पताल का काम हम सेंट्रल से, क्योंकि ये सेंट्रल गवर्नमेंट का के अधीन आती है, इसका तो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो सेंट्रल के जो चुनाव हो गए उसके पहले हम हॉस्पिटल का तो कर देंगे और 19 के अंदर पहले हो जाए या बाद में हो जाए, हम यूनिवर्सिटी की भी संग बुनियाद रखेंगे।
तो बिल्कुल ये थे हमारे साथ अमीन पठान, जिन्होंने कहा कि ajmer के लिए बहुत सारी सौगात ये लेकर आए हैं और आपको जल्द ही ajmer के अंदर एक सौ बेड का अस्पताल और यूनिवर्सिटी देखने को मिल जाएगी। कैमरा पर्सन राजवीर के साथ sushil pal, MTTV India, Ajmer.